Welcome to high school classes. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा 10वीं गणित का आदर्श प्रश्न पत्र सेट ए। स्टूडेंट, मैं आपको चार आदर्श प्रश्न पत्र सॉल्व करवाऊंगा और जो आपका मेन एग्जाम होगा, एनुअल एग्जाम, डेफिनेटली सारे क्वेश्चन इन्हीं आदर्श प्रश्न पत्र में से आने वाले हैं। ठीक है, यदि आप इनको अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपके अच्छे नंबर आएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं सेट ए। ठीक है, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पहला है छियानवे और चार सौ चार का यह सी एफ क्या होगा। तो याद रखिएगा एच सी एफ और एल सी एम से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली आएगा। तो पहला क्वेश्चन हो, पहले क्वेश्चन का जो आंसर निकल के आएगा वो हो जाएगा फोर। देखिए एक सौ बीस जो है दोनों में से किसी में एक सौ बीस का भाग नहीं जाएगा, छियानवे में दस का भाग नहीं जाएगा और चार सौ चार में तीन का भाग नहीं जाएगा। चार ही ऐसी संख्या है जो दोनों को क्या कर रहा है, दोनों में भाग जा रहा है। ठीक है, तो चार करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, यदि द्विघात बहुपद A X square plus B X plus C के शून्यक अल्फा और बीटा हैं तो अल्फा डॉट बीटा का मान क्या होगा। तो अल्फा डॉट बीटा का मान स्टूडेंट हमेशा क्या होता है, सी अपान ए, और अल्फा प्लस बीटा का मान क्या होता है, माइनस बी अपान ए। ठीक है, इसको याद रखिएगा, इन दोनों में से डेफिनेटली मेन एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, समीकरण निकाय A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो तथा A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो के अद्वितीय हल होने की शर्त। तो आपको पता होगा जब A one upon A two बराबर नहीं होता B one upon B two के, तो क्या होता है स्टूडेंट, अद्वितीय हल होता है। ठीक है, अगला सवाल है, निम्न में से किस वर्ग समीकरण का मूल दो है। तो मूल से तात्पर्य क्या है, इनके शून्यक। तो यदि हम चारों समीकरण को हल करेंगे तो करेक्ट आंसर निकल के आएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ए पी माइनस तीन माइनस एक बटे और दो का ग्यारहवा पद। तो स्टूडेंट आपको पता होगा जो ग्यारहवा पद होगा क्या हो जाएगा, ए प्लस टेन डी। ठीक है, फार्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो इस पर हम मान रखेंगे तो देखिए हमें पहले डी चाहिए, तो डी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, माइनस एक बटे दो में से हम माइनस करेंगे कितना, तीन, तो ये हमारे सामने आ जाएगा। इसको मैं थोड़ा सा डायरेक्ट कर रहा हूँ, तो दो तीन छः और एक माइनस हो जाएगा तो पाँच बटे दो, डी का मान आ जाएगा पाँच बटे दो। ठीक है, अब हमारा जो फार्मूला होता है ए प्लस टेन डी, तो ए का मान है माइनस तीन प्लस दस इंटू डी का मान कितना आ गया, पाँच बटे दो। इसको हम दो से काटेंगे तो पाँच बार में कटेगा, पचम पच्चीस, पच्चीस में तीन घटाएंगे तो बाईस हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यदि दो ठोस समान आधार त्रिज्या वाले अर्धगोले आपस में आधार से सटाकर जोड़ दिए जाते हैं तो इस प्रकार प्राप्त नए ठोस का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा।
तो स्टूडेंट यदि हम दो अर्धगोलों को जोड़ रहे हैं, ठीक है, सपोज करिए तो गोला बनेगा और गोले का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. तो करेक्ट आंसर आ जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, समीकरण, ठीक है, तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस तीन बराबर जीरो का विविक्तिकरण। तो विविक्तिकरण का फार्मूला क्या होता है, B square minus four A C, ठीक है। इस पर हम मान रखेंगे तो बी स्क्वायर मतलब माइनस दो का स्क्वायर माइनस फोर ए का मान यहाँ पे है तीन और बी सी का मान है एक बटे तीन, तीन से तीन कटेगा, माइनस दो का स्क्वायर करेंगे तो चार माइनस चार बराबर जीरो। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा स्टूडेंट, आ जाएगा जीरो, ठीक है। अगला सवाल है, एक समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए है तथा सार्व अंतर डी है, तो यनवा पद क्या होता है? आपको पता होगा यनवा पद का फार्मूला होता है A plus N minus one into D, ये आपको राइट कर देना है, ठीक है। अगला सवाल है स्टूडेंट, सभी त्रिभुज कैसे होते हैं? समरूप होते हैं, ठीक है। और कौन से त्रिभुज ऐसे हैं तो जो समरूप होते हैं? तो समबाहु त्रिभुज, ठीक है। सभी समबाहु त्रिभुज आपस में क्या होते हैं स्टूडेंट? समरूप होते हैं, ठीक है। तो समबाहु त्रिभुज लिख देना है। एक वृत्त की समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। देखिए समांतर स्पर्श रेखा बोला है, ठीक है। यदि हम एक सर्कल बनाते हैं, ठीक है, यहाँ पे एक सर्कल हो गया, तो मैक्सिमम जो स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं ना स्टूडेंट, समांतर स्पर्श रेखाएं, तो कितनी हो सकती हैं? दो। एक यदि इधर से है तो एक इधर से होगी, और एक यदि समांतर स्पर्श रेखा इधर से है तो एक इधर से होगी, ठीक है, सॉरी ऐसे होगी, ठीक है, ये आप मान सकते हैं। मतलब दो समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं, ठीक है। अगला सवाल है, कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का जो फार्मूला होता है स्टूडेंट वो होता है, क्या होता है, theta upon three sixty degree into pi r square, ठीक है। ये आपके सामने लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं क्या होता है, theta upon three sixty into pi r square. अगला क्वेश्चन है, किसी घटना की सभी संभव प्रायिकताओं का योग सदैव कितना होता है? तो स्टूडेंट वन होता है। कितना होता है? हमेशा वन होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सत्य और असत्य बताइए, जिसमें से पहला क्वेश्चन है, प्रत्येक पूर्णांक प्राकृतिक संख्या होती है। अब देखिए पूर्णांक क्या होता है? पूर्णांक होता है माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी तक। अब बोला गया है सारे पूर्णांक प्राकृतिक संख्या होती हैं, और प्राकृतिक संख्या क्या होता है? वन से लेकर इन्फिनिटी, मतलब ये जो वाला, ये वाला पार्ट है माइनस इन्फिनिटी से जीरो, ये तो पूर्णांक नहीं होगा, सॉरी ये तो क्या नहीं होगा, पूर्णांक नहीं होगा, है ना। मतलब जो हमारे स्टेटमेंट है क्या है, रॉन्ग है, तो क्या लिख देना है स्टूडेंट, असत्य लिख देना है, ठीक है। आपको यहाँ पे क्रॉस कर देना है सत्य। समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, बिल्कुल सही बात है। यदि हमारे पास कोई राइट एंगल ट्रायंगल है तो जो कर्ण होता है हाइपोटेनियस, वो सबसे बड़ी भुजा होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्षैतिज तल, ठीक है, क्या लिखा है स्टूडेंट, क्षैतिज तल से ऊपर की ओर देखने पर दृष्टि रेखा क्षैतिज रेखा के साथ अवनमन कोण बनाती है। याद रखिएगा, यदि हम स्टूडेंट ऊपर से नीचे देख रहे हैं, ठीक है, ऊपर से नीचे देख रहे हैं तो क्या होता है, अवनमन कोण, और यदि नीचे से ऊपर देख रहे हैं तो क्या होता है, उन्नयन कोण। क्या लिखा है, ऊपर की ओर देखने पर अवनमन कोण बनता है, तो गलत है। ऊपर की ओर देखने पर हमेशा क्या बनता है, उन्नयन कोण, तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो जाएगा। किसी बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं बराबर होती हैं, बिल्कुल सही बात है। यदि हम किसी एक बिंदु से किसी वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींच रहे हैं तो दोनों स्पर्श रेखाएं आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं, ठीक है। तो अगला स्टेटमेंट ट्रू हो जाएगा। शंकु का आयतन पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है स्टूडेंट, नहीं होता, क्या होता है, one upon three pi r square होता है, जिस वजह से ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। अगला है, किसी बारंबारता बंटन में किसी वर्ग की संचयी बारंबारता उस वर्ग से पहले वाले सभी वर्गों की बारंबारताओं का योग होता है। बिल्कुल सही बात है। यदि हमारे पास कोई बारंबारता वर्ग है तो उससे ठीक पहले वाले वर्ग की जो बारंबारता होती है वो क्या होती है, संचयी बारंबारता, ठीक है। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट हमारे सामने, सही जोड़ी बनाइए। तो सही जोड़ी बनाइए कैसे, पहला क्वेश्चन है sine square theta plus cos square theta, इसकी वैल्यू स्टूडेंट हमेशा वन होती है, क्या होती है, वन होती है। अगला क्वेश्चन है one plus tan square theta, ये होता है स्टूडेंट सेक स्क्वायर थीटा के बराबर, किसके बराबर, सेक स्क्वायर थीटा के बराबर। इसका रूट हटेगा तो सेक थीटा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला है one minus cos square theta, अब देखिए one minus cos square theta किसके बराबर हो जाएगा, root over sine square theta के बराबर, और साइन स्क्वायर थीटा से साइन बाहर आ जाएगा तो साइन थीटा हमारा करेक्ट आंसर। तो तीसरे को साइन थीटा से मैच कर देना है, ठीक है। देखिए तो पहले का आपको क्या मैच करना है, वन हो जाएगा, दूसरे का हो जाएगा सेक थीटा, ठीक है, और तीसरे का क्या हो जाएगा, साइन थीटा। अब चलते हैं चौथे पे। चौथा क्या है, जीरो बाई बिंदु की कोटि। तो कोटि क्या होती है, बाई अक्ष के निर्देशांक। तो यहाँ पे बाई अक्ष के निर्देशांक तो बाई दिया है, तो इसकी कोटि क्या हो जाएगी, बाई हो जाएगी, तो बाई से मैच कर देना है। अगला है यक्स जीरो बिंदु की बिंदु का भुज। भुज क्या होता है, यक्स अक्ष का निर्देशांक, और यक्स अक्ष का निर्देशांक यहाँ पे कितना है, यक्स ही है, तो यक्स से हमको मैच कर देना है। अगला है जीरो चार एवं तीन जीरो के बीच की दूरी, तो इसको सॉल्व करेंगे तो करेक्ट आंसर निकल के आएगा फाइव, ठीक है। अब हम चलते हैं स्टूडेंट एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, क्या लिखा है, यदि ए बी सी वास्तविक संख्याएं हैं और ए बराबर नहीं है जीरो तो द्विघात समीकरण किस रूप का होता है। तो द्विघात समीकरण किस रूप का होता है student, A x square plus B x plus C बराबर जीरो, ये होता है, ठीक है।
द्विघात समीकरण, जहाँ पे ए कभी जीरो नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है समांतर श्रेणी का व्यापक रूप। तो हम जानते हैं समांतर श्रेणी में फर्स्ट टर्म हमेशा ए होता है और सेकंड प्लस टर्म या तो ए प्लस डी होता है या तो ए माइनस डी होता है, और थर्ड टर्म क्या होता है, A plus minus two D होता है। तो ये आपको राइट कर देना है, ठीक है। आप देख सकते हैं आपका सोल्यूशन यही लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है सभी वृत्त कैसे होते हैं। तो सभी वृत्त स्टूडेंट कैसे होते हैं, समरूप होते हैं, समरूप आपको राइट कर देना है, ठीक है। ये क्वेश्चन हमेशा आपके ऑब्जेक्टिव में आता है। दृष्टि रेखा की परिभाषा लिखिए। तो स्टूडेंट दृष्टि रेखा क्या होती है, देखिए आपके सामने लिखा हुआ है, हमारी आंख से उस वस्तु को जिसे हम देख रहे हैं जोड़ने वाली रेखा क्या कहलाती है, दृष्टि रेखा कहलाती है, ठीक है। जैसे हमारी यहाँ पे कोई आंख है, देखिए समझिएगा, यदि हमारी आंख यहाँ पे है, यहाँ पे कोई वस्तु है, हम यहाँ से इसको देख रहे हैं तो क्या हो जाएगी स्टूडेंट, दृष्टि रेखा हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो दो त्रिज्याओं और संगत चाप से घिरा हो सकता है। क्या लिखा है, दो त्रिज्याओं। देखिए एक वृत्त बनाइए आप ऐसे, ठीक है, ये एक वृत्त, और क्या बोला है, दो त्रिज्याएं, ठीक है, एक वृत्त बनाना है आपको ऐसे और दो त्रिज्याएं बनानी है। तो दो त्रिज्या मान लीजिए आपका सेंटर यहाँ से है, एक त्रिज्या यहाँ पे, एक त्रिज्या यहाँ पे, तो ये जो एरिया होता है ना स्टूडेंट, ये क्या कहलाता है, त्रिज्यखंड कहलाता है, ठीक है, सेक्टर कहलाता है। तो त्रिज्यखंड आपको राइट कर देना है। अगला क्वेश्चन है एक असंभव घटना की प्रायिकता क्या होगी। तो असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा क्या होती है स्टूडेंट, जीरो होती है। तो आपको शून्य राइट कर देना है। क्या राइट कर देना है, शून्य राइट कर देना है, ठीक है। अब स्टूडेंट आपके सामने दो दो नंबर के क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन आपका फर्स्ट चैप्टर से दो नंबर का रहेगा, ठीक है, जिसमें आपको कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, या तो आप भाज्य गुणनखंड के रूप में लिखने को आ सकता है या तो एलसीएम और एचसीएफ। अगला क्वेश्चन फिर से आपको फर्स्ट ही चैप्टर से रहेगा, जिसमें डेफिनेटली एलसीएम और एचसीएफ से रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन आपका रहेगा वो बहुपद से रहेगा, जिसमें आपको शून्यकों का योगफल और गुणनफल दिया रहेगा, आपको बहुपद बताना होगा, तो आप इसको अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और इन क्वेश्चन में आपको स्टूडेंट किसी भी क्वेश्चन में डाउट है या आपसे नहीं आ रहा तो आप सीधा हमको कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके क्वेरी का जरूर सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। आप देख सकते हैं ये सारे क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेकर अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। यदि आपसे कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट करिए, मैं उन क्वेश्चन के सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो आप अच्छे से देख सकते हैं, सारे क्वेश्चन आपके सामने ये रहे, ठीक है। अगला आपका जो क्वेश्चन है त्रिकोणमिति से है, ट्रिग्नोमेट्री से है, ठीक है। इसके बाद फिर से आपका एक क्वेश्चन प्रायिकता से है, ठीक है। इसके बाद देख सकते हैं तीन तीन नंबर में एक आपका जो क्वेश्चन आएगा वो आएगा त्रिकोणमिति अनुप्रयोग से, और एक तीन नंबर का आएगा आपके सर्किल वाले चैप्टर से।
एक क्वेश्चन तीन नंबर का आएगा आपका त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल से, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपका जो चार नंबर का आएगा वो आएगा या तो विलोपन या तो प्रतिस्थापन से हल करने को। और जो आपके नेक्स्ट क्वेश्चन रहेंगे स्टूडेंट, एक चार नंबर का रहेगा आपका मेंसुरेशन से, और एक चार नंबर का क्वेश्चन आपका लास्ट क्वेश्चन रहेगा स्टेटिक्स मतलब कि सांख्यिकी से। तो इन क्वेश्चन को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। किसी क्वेश्चन में आपको डाउट है, आपसे नहीं आता, तो आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करिएगा, मैं उन क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। जल्द ही आपको मैं सेट बी का सोल्यूशन लेके आ रहा हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।